हेलो फ्रेंड्स मैं अमोल पाटील अमोल फाइनाट कैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ आज हमें देखना है बहुती आसान तरीके से डोर नेम प्लेट किस तरह बनाया जाता है इसके लिए मटेरियल क्या-क्या यूज करना है तो चलो देखते हैं सबसे पहले यमडी अप या प्लाइ का कटिंग, फेविकॉल, सिरैमिक पाउडर, शिल्पकार या एमसील, गनेश मूर्थी या अधर डेकोडेटिव मटेरियल, फेविकृल या क्यामलीन एक्रेलिक कलर का बेस होने दो, या प्लाइ का बेस होने दो, उसके उपर ये सिरैमिक पाउडर का लेयर करें, और कोम से या किसी भी मटेरियल से आप आपको जैसा चाहिए वैसा टेक्चर ले सकते हैं, ये टेक्चर पूरा बेस का टेक्चर कोम से लिया गया है, उसके बाद में फिर आप करके डोर नेम प्लेट के नीचे का जो पार्ट है उसे मैं डिजाइन बना रहा हूँ आप देख सकते हो आप किसी भी टाइप का डिजाइन कर सकते हो शिल्पकार या एमसील से आप ऐसा एमबॉस डिजाइन बना सकते हो यहाँ पे जो प्लाई का घर का और्शन कट किया गया था उस पार्ट के उपर शिल्पकार से पूरा कार्विंग किया गया है कार्विंग करने के लिए आप कटर यूज़ कर सकते हो या अदर टूल भी इसके लिए मिलते है उसका भी आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पे भी शिल्पकार यूज़ करके ड्रॉइंग पैलेट का डिजाइन बनाया गया है डिजाइन यहाँ पे हमारा कंप्लिट हुआ है अभी हमें कलर करना है इसके लिए तो सबसे पहले एक वाइट कलर का बेस कलर हम यहाँ पे देते हैं वाश ताकि इसके उपर जो हम एक्रैलिक या क्रैलिन कलर यूज़ करेंगे उसे अच्छा सा ग्लो मिलेगा सबसे पहले पूरा वाइट कलर यहाँ पे दिया आपको जो भी नेम डोर प्लेट पे लिखना है उसका शुरू में पेपर के उपर सेप्रेट सेप्रेट अलफाबेट्स तैयार करें जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो शिल्पकार से मैंने सेप्रेट सेप्रेट लेटर पेपर के पूर्शन पे आपको यह सेप्रेट सेप्रेट लेटर तैयर करना है और बाद में यह सब लेटर आपके नेम प्लेट के उपर पेश्ट करना है हमारी डोर नेम प्लेट एक्ट्रेक्टिव होने के लिए हमें कलर बहुती एक्ट्रेक्टिव यूज़ करना है इसके लिए हम लोग यहाँ पे ब्राउन, ब्लिव, एलो, आरेंज इस टाइप के सभी कलर यहाँ पे यूज़ किये है आप वीडियो में देख सकते हो में दोर ख्राउन, प्लिव, एलो, आरेंज आप। यह दोर ने प्लेट हमारा कम्प्लीट हुआ है इस तरह से आप कोई भी डिजाइन में डोर ने प्लेट बहुती आसान तरीके से गर पे बना सकते हो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें बाजू का बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि नए नए अगले वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहें